Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम माता रानी के लिए ये लहंगा साड़ी बनाने वाले हैं। मैंने अपनी आठ इंच की माता रानी के लिए बनाया है और आठ इंच की माता रानी को आपको पहना के भी दिखा रही हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये जो आप लहंगा देख रहे हैं, सिर्फ मैंने अस्तर के फैब्रिक से बनाया हुआ है, गोटा पट्टी वाली लेस लगाई है। बहुत ईजिली आप बना सकते हैं। सिंपल सीधी पट्टी कट करनी है आपको और आपका ये बन के रेडी हो जाएगा। आप वीडियो स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। फिर भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है या फिर कोई आप न्यू स्टाइल का लहंगा देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप कैसा देखना चाहते हैं, तो मैं ज़रूर उस टॉपिक पर वीडियो बनाऊंगी। अब नवरात्रि आने ही वाली है, तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट कर लेती हूँ और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। बट वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा अगर आपको पसंद आती है तो। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और देखते हैं मैंने इसे कैसे बनाया है माता रानी के लिए। ये देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये अस्तर का फैब्रिक लिया है। ये हमारा तीन कलर में है। अगर मैं आपको इसकी लंबाई नाप के दिखाऊं तो ये देखिए, यहाँ से ये हमारा साढ़े छः इंच है और जो चौड़ाई है वो हमारी देखें ये इस तरह से साढ़े पाँच इंच है। हमने क्या किया है, इसे इस तरह से मोड़ के और प्रेस लगा दिया है। तीनों को हमने सेम तरीके से किया है। हमें क्या करना है, सबसे पहले हम रेड कलर लेंगे। इसका देखिए खुला हुआ हिस्सा, ये सॉरी फोल्डेड हिस्सा इधर है और खुला वाला हिस्सा हमारा ये वाला है। तो खुले वाले के ऊपर फोल्डेड वाले को रखेंगे। जैसे कि देखिए इसका भी ये खुला इधर है, फोल्डेड इधर है, तो खुले वाले पे फोल्डेड वाले को इस तरह से ऐसे रखना है और इस पे से हमें एक सिलाई लगानी है। ये इस तरह से रख के एक सिंपल सीधी सी सिलाई लगाएंगे। चलिए लगाती हूँ। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगभग मैंने यहाँ पे देखिए हाफ इंच के करीब में छोड़ते हुए लगाया हुआ है। अभी हम इस पे लेस अटैच करेंगे। और ये हमने अपनी दूसरी पट्टी ली है, ये देखें इसका भी फोल्डेड हिस्सा इधर, खुला हुआ हिस्सा इधर, फोल्डेड इस पे रखेंगे और यहाँ पे हम इसे सिल देंगे। ये देखिए मैंने तीनों पीस अटैच कर दिया। मैंने रेड वाले के बाद येलो कलर लगा दिया था। मैंने पहले से ही पूरी पट्टी बना के रख ली है, ये देखें, इसीलिए मुझे इसका कलर जो है वो चेंज करना पड़ा। रेड के बाद ग्रीन और ग्रीन के बाद येलो। ऐसा नहीं है कि आपको रेड के बाद ग्रीन ही लगाना है, आप कोई भी कलर लगा सकते हैं, बट पूरा हमारा एक सीरीज में ही रहेगा। तीन कलर ही आएगा, फिर इसके बाद यही तीनों कलर हमारा रिपीट हो जाएगा। अब देखिए मैंने ये गोटा पट्टी वाली लेस ली है, आपको ईजिली मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी और बहुत सस्ती मिलती है। तो इसे हम लगाएंगे जहाँ जहाँ मैंने सिलाई लगाई हुई है, ये देखिए इसके उसी ऊपर लगाना है, यहाँ यहाँ और यहाँ भी। चलिए लगाती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि क्या करना है।
ये देखिए मैंने सभी को आपस में ज्वाइंट कर दिया, ये इस तरह से। ये कितना सुंदर लग रहा है, ये कलर कॉम्बिनेशन ही बहुत अच्छा लगता है। अब ये लास्ट में जो आप देख रहे हैं, ये हमारा फोल्डेड हिस्सा नहीं है तो हमें क्या करना है, इसे हाफ़ इंच इधर से फोल्ड कर लेना है और हाफ़ इंच इधर से। दोनों को इस तरह से फोल्ड करके हम इस पर सिलाई लगाएँगे और इस पर भी हम अपनी लेस अटैच करेंगे। तो मैं डायरेक्ट इस पर अपनी लेस रख के सिल दूँगी तो दो बार सिलाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप बीच बीच में भी यही कर सकते हैं, डायरेक्ट एक ही बार सिल देंगे तो आपको दो बार सिलाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए मैंने सिल दिया है। अगर मैं आपको डबल करके फ्रेम में आ जाएगा पूरा, इसलिए मैंने डबल कर दिया है। डबल करके नाप के दिखाऊं कि ये कितना इंच है तो देखिए ये हमारा साढ़े तेरह आ रहा है। तो तेरह का डबल करेंगे तो छब्बीस और आधे का डबल किया तो सत्ताईस। सत्ताईस इंच इसकी लंबाई आ गई है। इतने में हमारा एकदम परफेक्ट लहंगा आ जाएगा। अब मैं यहाँ पे नीचे की साइड से लेस अटैच करूँगी। तो मैंने यहाँ पे ये देखिए थोड़ी सी हैवी लेस ली हुई है, आपके पास जैसी भी हो आप अटैच कर सकते हैं। ये देखिए हल्की सी कटिंग में है तो मैं यही लगाऊँगी, यहाँ पे इस तरह से रख के सिल दूँगी। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे लेस अटैच कर दिया। अब हम यहाँ पे प्लेट बनाएंगे, ये इस तरह से करके, ऐसे, ये ऐसे हल्की हल्की सी एक दूसरे के ऊपर चढ़ाते हुए हमें प्लेट बनानी है। ये देखिए सारा कलर दिख रहा है, ऐसा नहीं है कि कोई कलर हमारा यहाँ पे ढक जाएगा या हाइड हो जाएगा। सब ऊपर से प्लेट में भी देखिए दिख रहा है थोड़ा थोड़ा। और ये अस्तर का फैब्रिक मैं यूज़ कर रही हूँ तो बहुत इजी होता है इससे प्लेट बनाना। ये हमने इतनी दूर सिलाई लगाई, सिलाई को लॉक कर देते हैं इस तरह से। ब्लास्ट प्लेट ज्यों ही स्टिच होगी सुई हमारी अंदर चली जाएगी। फिर ये देखिए जो पट्टी लगी है इसके बीच से मैं इसे इस तरह से ऐसे मोड़ के और प्लेट बना दे रही हूँ, ऐसे करके। बस यहाँ पे प्लेट को सेट कर देना है। एकदम इजी है, बहुत आसानी से आप बना सकते हैं। इसी तरह से आप लड्डू गोपाल की भी पोशाक बना सकते हैं। बस आपको फैब्रिक की लंबाई जो है वो ज़्यादा रखनी होगी, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, आसानी से बन के रेडी हो जाएगी ड्रेस हमारी। ये इस तरह से खुलेगा तो ये बहुत खूबसूरत सा लहंगा आता है। ये इस तरह से मैंने किया और यहाँ पे अब पूरे पे मैं सिलाई लगा लूँगी। चलिए सिलती हूँ। ये देखिए कितनी खूबसूरत हमारी ये ड्रेस लग रही है, बहुत सुंदर लगती है पहनाने पे और अच्छी लगेगी। अब देखिए मैंने यहाँ पे ये दो इंच चौड़ाई का अपना अस्तर का पीस लिया है। इस तरह से मोड़ेंगे, एक बार और मोड़ना है और यहाँ हम उल्टी साइड से रख के सिलेंगे। चलिए सिलती हूँ। यहाँ पे अपनी सिलाई को लॉक जरूर करिएगा स्टार्टिंग में, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए मैंने सिल दिया, सिलने के बाद हाफ़ इंच एक्स्ट्रा रख के बाकी का कट कर दिया। अब हम इसे इस तरह से ऐसे अंदर मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद एक बार यहाँ पे पलट लेना है। देखिए ये डोरी रखेंगे, फिर पलट देंगे और यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे सिलाई को स्टार्टिंग और एंड में लॉक कर लीजिएगा और सिलाई के ऊपर से एक बार हम गोटा पट्टी वाली लेस भी लगा लेंगे। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि क्या करना है। अब देखिए मैंने यहाँ पे अस्तर वाला ही फैब्रिक लिया है रेड कलर का। ग्यारह इंच के करीब में इसकी लंबाई है, साढ़े दस इंच भी आप ले सकते हैं, थोड़ा छोटा भी चल जाएगा। और चार इंच इसकी चौड़ाई है। हम क्या करेंगे, एक बार इधर से मोड़ लेंगे, एक बार इधर से। हमें पतली सी चोली चाहिए होती है, माता रानी के आठ हाथ होते हैं तो चोली हमें चौड़ी नहीं चाहिए होती है। बस इसे हमें सिलना है, इसे भी हम अपनी गोटा पट्टी वाली लेस रख के ही सिलेंगे। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए मैंने सिल दिया, सिलने के बाद हम इसे डबल करेंगे और डबल करने के बाद यहाँ से कट कर देंगे। कट करने के बाद ये देखिए यहाँ पे थोड़ी दूर हम इसे तिरछा सिल के ज्वाइंट कर लेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हो गया है। अब हमें क्या करना है, इसे अपने घेर के साथ ही अटैच कर देना है। ये देखिए यहाँ पे रख के और सिल देंगे। अटैच रहता है तो इजी रहता है, पहनाने में भी इधर उधर ढूंढना नहीं पड़ता है। चलिए सिल लेती हूँ। ये देखिए हमारा रेडी हो गया है। आपको चोली पतली लग रही होगी बट चोली हमारी पतली ही जाती है। अब चलिए इसके साथ हम दुपट्टा भी बनाते हैं। तो दुपट्टे के लिए मैंने यहाँ पे फैब्रिक लिया है, लंबाई अधिक रखी है क्योंकि दुपट्टा भी मैं लहंगे के साथ ही ज्वाइंट करूँगी। तो इसकी लंबाई मैंने यहाँ पे 20 इंच और चौड़ाई नाप के दिखा देती हूँ क्योंकि लंबाई पूरी फ्रेम में आएगी नहीं। चौड़ाई देखिए साढ़े आठ इंच है। हमें क्या करना है, इस पर अपनी लेस अटैच करनी है। तो एक बार ऐसे मोड़ेंगे, उसके बाद इसके ऊपर लेस रख के सिल देंगे। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए मैंने इस पर तीन साइड से लगाया है, एक इसकी पतली वाली साइड जो है वो छोड़ दी है क्योंकि वो हम जो है इस तरह से प्लेट बना के और अपने लहंगे के साथ अटैच कर देंगे। ये इस तरह से, ये देखिए इसे लहंगे के साथ हमें अटैच कर लेना है। एक तो ये गायब नहीं होगा इधर उधर, और एक बार आप ड्रेस निकालेंगे तो आप पहना लेंगे। चलिए सिल देती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए ये हमारा बन के रेडी हो गया है। बहुत इजी है इसे बनाना और पहनाना, दोनों पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है। I hope video आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।